well hello guys welcome you all to our youtube channel all in one where you gonna learn and find everything आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं engineering के बहुत ही difficult और खतरनाक subject की yes engineering drawings so engineering drawings होता क्या है engineering एक बहुत ही typical technical term drawings एक बहुत ही artistic term drawings and sketch इनका combination यह engineering में कर क्या रहा है तो बोल सकते हैं engineering drawings एक तरिके की technical drawings होती है जिसे एंजीनियर्स चूज करता है एक technical item को specify करने के लिए या फिर दूसरे words में हम लोग बोले हैं तो engineering drawings एक तरिके क्या graphical language होती है जिसकी मदद से engineers आपसमें communicate करते हैं especially mechanical engineers civil engineers and architects यह लोग बहुत ही ज्यादा धान देते हैं अपनी drawings की ओपर क्योंकि यह बहुत ही important part होता है उनकी field का तो सारा खेले concepts का सारा खेले imagination का अगर आप किसी चीज को imagine कर पाते हैं कि वह front से कैसे दिखती है वह side से कैसे दिखती है वह top से कैसे दिखेगी अगर मैं उस चीज को particular angle पर जुका दू तो वह front से top से side से कैसे दिखेगी तो यह subject बन जाएगा आपके लिए बहुत ही easy और बहुत ही interesting अगर फिर भी आप इस चीज को imagine नहीं कर पा रहें तो हम लोग आगे आने वाली वीडियो में इस चीज़ों को चीखेंगे so कुछ terms जो हमें drawings बनाते हैं बहुत ही ज़्यादा ध्यान रखने बढ़ते हैं पहली चीज डामेंशन हर चीज जो हर line हमने कीचिए हर incline angle पर जो line कीचिए vertical horizontal जो भी हमने कीचिए उसका dimension करना जरूरी है और dimension शुट भी precise यह mm में होते हैं तो हमें बहुत ही precise रहना पड़ता है इनको dimension देते टाइम उसके अलावा next चीज होती है labeling जब हम चीज को front से दिखते हैं वह कुछ और shape में दिखेगी top से दिखते हैं तो वह कुछ और shape में तो top views, front views और final views जो होते हैं उनका हर किसी का labeling symbol अलग होता है तो हमको labeling भी ध्यान से करने पड़ेगी तीसी चीज़े जो आती है वह होते है angles जो हमने किसी भी चीज़ को जुकाया तो एक angle बनता है तो angle भी हमको बहुत ही precise रखने पड़ेंगे और उनको भी हमें label करना पड़ेंगे तो कुछ चीज़े जो हम आग्याने वाली वीडियो में पड़ेंगे तो उनमें से पाइली चीज़ है Plains, Plains दो तरीके के होता है एक होता है vertical plane एक होता है horizontal plane यह क्या है हम आग्याने वाली वीडियो में से छीखेंगे दूख सी चीज़ होती है views top view, front view and the third one is side view इन तीनो वीडियो को हम लोग एक एक करके पढ़ेंगे कि top view क्या होता है front view क्या होता है side views क्या होते है इनकी labeling क्या होती है पहले front view बनाना चाहिए या side view या फिर top view या आने वाली वीडियो में लोग इससे बात करेंगे तीसरी चीज़ होती है, जो होती है orthographic projections, orthographic projections भी हम लोग आने वीडियो में डिससे रहेंगे चौती वाली term जो है, वो है isometric projections और final जो चीज़ है, हम लोग डिसकस करें या आगे वीडियो में section of solid, ठीके, एक example से हम लोग समझेंगे यह है duster का front view, मतलब duster सामने से क्था दिखता है यह है उसका top view और यह है duster का side view, इसका हम लोग एक example लेके देखते हैं कि actually id में हम लोग करते क्या है, तो इसको मैं trace कर लोगा board के ओपर, कि front view से हम लोग देख रहे है तो हमको एक rectangle देख रहे है, तो मैं एक rectangle draw कर रहा हूँ, इसकी length का तो duster को चुछ दिख रहे है, सामने से, तो इसका front view कुछ ऐसा है duster को मैं अगर top से दिखना चाहूँ, मतलब ऐसे, तो हमें एक छूटा rectangle, तो मैं इसे भी trace कर लेता हूँ, एक rectangle छोटा वाला और बात करो मैं, side view की, तो duster side से कुछ ऐथा दिख रहा है, तो तो यह है duster का top view, sorry, यह है duster का front view, यह है duster का top view, और यह है duster का side view, एक और चीज़ की बात करें, हम लोग sections of solid, जैसे यह solid piece है, लाइक यह रहा, और इसको किसी भी particular angle पर अगर मैं card दूँ, तो इसका final view कुछ ऐसा होगा, और यह piece कटके अलग हो जाएगा, तो इसको paper के ओपर हम लोग draw के से करेंगे, तीसी चीज़ हमरे जो छूटती है, वो है orthographic projection और isometric projection, इसको अभी में हम लोग discuss कर लेते हैं, जैसे कि किसी भी object को paper के ओपर 3D में describe करना, for example, ठीक है, तो यह है एक cube, जो 3D में बनाए हम लोगों ने, यह इसका है side view, यह उसका है front view, और यह है इसका top view, इसको हम लोग अलग-अलग differentiate कर देते हैं, straight line से side view, और SI line से top view, ठीक, so orthographic और isometric projection भी हम लोग आगरे आने हम ले वीडियो में detail में discuss करेंगे, I hope you guys enjoyed the video, गर आप कोई वीडियो पसंद आया हो, तो like करे, subscribe करे, और share करे हमारे इस channel के link को, आपके दोस्तों के साथ, whatsapp पे, personal पे, और कोई भी छोटे से जोटा doubt हो, प्लीज कोमेंट करें, हम लोग उनको पढ़ेंगे, और आने वाली वीडियो में उन डाउट को discuss करेंगे, और आगे आने वाली है engineering subjects related हमारी कई सारी playlist, so subscribe करना बिल्कुल न भूले, see you in the next video, सायोनारा करेंगे झाल झाल झाल